तो भाई गेम में आ चुका है नया मकड़ा करेक्टर और सैंटिनो की एबिलिटी में भी चेंजेस किए गए हैं। तो इसके बाद अगर गेम में तुम लोग कैरेक्टर की एबिलिटी ऑन करोगे तो भाई यूज़ तो कोई और करेगा, लगेगी किसी और को और भाई डाउन कोई और ही हो जाएगा। और फिर तुम लोग सोचोगे आखिर यार मैंने मारा किसको, तो सवाल ये उठता है कि
क्या कर सकता हूँ यार?
तो भाई परेशान बिल्कुल मत हो, क्योंकि आज मैं तुम्हें सैंटिनो और ryden character दोनों के बारे में बहुत ही अच्छे से बताने वाला हूं कि कैसे तुम्हें इसे यूज़ करना है। लेकिन उससे पहले यहाँ पे कुछ कॉम्बिनेशन देख लो। यहाँ पे एलाइट अल्वारो है, मारो है और लियोन है और भाई बेस्टॉन पेट है। तो मैं ये कॉम्बिनेशन यूज़ करने वाला हूँ। तो भाई पहले मैं तुम्हें बताता हूँ कि इसका यूज़ आखिर है क्या। तो जैसे ही सी एस का पहला राउंड स्टार्ट होता है, तुम्हें भी पता है कि भाई किसी के पास कोई गन तो होती नहीं है, वही लुल्ली लेके आते हैं सब। यहाँ पे देखो एक बंदा वुकोंग बन के जा रहा था और मैं इसकी स्किल को एक्टिवेट करके दूर जाता हूँ क्योंकि मेरे पास अल्वारो है। और भाई देखो सामने वाला बंदे की मूवमेंट स्पीड जैसी कम होती है, चालीस एचपी वैसी कम है। यहाँ पे मैं नेट करता हूँ भाई बंदा खत्म हो जाता है। तो पहले राउंड में तो भाई बहुत ही कमाल का है, फिर जाके तुम लोग गन छीन सकते हो उससे। अब यहाँ पे बात कर लेते हैं टिप नंबर टू के बारे में। तो देखो अगर तुमने या कोई तुम्हारे टीममेट ने यहाँ पे इसकी स्किल को एक्टिवेट करके लॉक कर दिया है तो भाई तुम लोग वहाँ पे कवर ले सकते हो। कोई बंदा अचानक आता है तुम्हें मारने के लिए तो फटाफट वो ट्रैप हो जाएगा और तुम लोग आराम से रश करके उसे मार सकते हो। लेकिन अगर तुम्हारी तुम्हारे खेलने का तरीका ही बेकार है ना, तो भाई तुम लोग उसे मार ही नहीं पाओगे, वो तुम्ही को मार देगा उल्टा, जैसे यहाँ पे हुआ भाई। तो ये भी तुम्हें ध्यान देना पड़ेगा। अब बात करते हैं इसका जो माइनस पॉइंट है। भाई देखो ये जो रोबोट मकड़ा छोड़ता है ना भाई, ये मकड़ा एनिमी को भी दिखता है और वो जैसे उसे देखेगा तो फटाक से भाई वो उसे टारगेट करके शूट कर देगा और तुम्हारी स्किल वेस्ट हो जाएगी, जैसा कि यहाँ पे तुम लोग देख ही सकते हो। तो ये भी तुम्हें ध्यान देना पड़ेगा। अब भाई रशर बोलेंगे कि मैं इसको यूज़ कैसे करूँ, तो भाई रुक जा, तेरे लिए बता रहा हूँ ना। देखो रश करते टाइम तुम्हें इसे ऑन करना है और जैसे तुम इसे ऑन करोगे भाई बंदा कूदेगा भी ना तो भी उसे पकड़ लेगा और आराम से तुम लोग उसे मार सकते हो। लेकिन भाई अगल बगल भी देखते रहना, तो खुद ही मर जाओगे। और मैंने यहाँ पे अल्वारो लेने को क्यों कहा था भाई, क्योंकि नेट करने के ना अलग ही मजे हैं। तुम लोग फटाफट नेट करो और सबको निपटाते चलो। और अब बात करते हैं अगले टिप्स की। तो देखो अगली टिप ये है कि तुम लोग इसे रिवाइवल सिक्योरिटी की तरह यूज कर सकते हो। मेरे कहने का मतलब है कि अगर तुम्हारा कोई बंदा भाई डाउन हो जाता है तो वहां पे देखो एनिमी भी होंगे, तो तुम लोग को क्या करना है, पहले तुम लोग को स्किल एक्टिवेट करके वहां पे लॉक कर देनी है और फिर जाके ग्लू लगा के रिवाइव देना है। इसके डर के मारे कोई बंदा आएगा नहीं। और अगर भाई उसको मूवमेंट की खिसकड़ी मचती है, वो वहां पे आता है तो भाई ये रोबोट उसको संभाल लेगा, फिर तुम्हें आराम से उसे बस डाउन करना है। तो भाई इसको तुम लोग ट्रैप के तरीके से भी यूज कर सकते हो, बहुत ही मजा आएगा। लेकिन एक बार का ध्यान रखना, अगर तुम लोगों ने रश करते वक्त गलत तरीके से यूज किया तो इसकी स्किल एक्टिवेट करोगे और एक गलत डायरेक्शन में भाग जाएगा। और भाई यहाँ पे मैं जीत गया, लेकिन भाई स्किल मेरा कोई काम नहीं आया। अब एक बात और बताते हैं, अगर तुम्हें किसी ने रिवाइव दिया और यहाँ पे तुम लोग जाके मेडिकिट ले रहे हो तो तुम लोग को मरते मरते भी आत्मघाती हमला करना है। यहाँ पे स्किल को एक्टिवेट कर दो और लॉक कर दो। और भाई जैसे ही तुम लोग यहाँ पे कोई बंदा के तुम्हें डाउन करता है ना तो भाई पास तो आएगा ही और भाई वो भी ट्रैप हो जाएगा। लेकिन भाई तुम्हारे टीममेट समझदार होने चाहिए कि वो भाई आके इसको मार दे।
अब बात कर लेते हैं यहाँ पे देखो फिर से पहले राउंड में पहुंच गया हूँ और किसी के पास गन नहीं है, तो यहाँ पे मैं नेट करता हूँ भाई, एक जो बंदा है वो वहाँ पे देखो भाई डाउन हो गया, लेकिन जो सामने वाला बंदा है मुझे डाउन करता है, लेकिन मैं मरने से पहले एक्टिवेट करके स्किल को छोड़ देता हूँ और भाई उसे वहाँ पे ट्रैप कर देता है। लेकिन यहाँ भी मेरे टीम में नकम्मे निकलते हैं जो कि उसे मार नहीं पाते। अब बात कर लेते हैं भाई सैंटिनो कैरेक्टर के बारे में। तो इसके स्किल में जो चेंजेस किए गए हैं वो मैं पहले तुम्हें बता देता हूँ, लेकिन उससे पहले कुछ कॉम्बिनेशन देख लो। तो यहाँ पे मैं यूज़ करने वाला हूँ लियोन का, जोटा का और लूना कैरेक्टर का। तो यहाँ पे ये कॉम्बिनेशन इसके लिए मुझे ठीक लगता है। तो फटाफट एक काम करते हैं, पहले मैं इसकी स्किल के बारे में तुम्हें बताता हूँ। तो देखो यहाँ पे राउंड स्टार्ट हो गया है, तो इसकी स्किल जो ये है ना, यहाँ पे पहले मैं एक्टिवेट कर देता हूँ। तो देखो यहाँ पे एक मैक्वीन ऑन हो जाता है और मैं यहाँ पे रश मारने के लिए जाता हूँ और मैं जैसे किसी बंदे पे रश मारता हूँ तो यहाँ पे मैं उसे डाउन करता हुआ मैं वापस आ जाता हूँ। लेकिन यहाँ पे मैं वापस तो आ गया, लेकिन अगर कोई बंदा मुझे यहाँ पे मारता है तो मैं फिर वापस टेलीपोर्ट हो सकता हूँ और यहाँ पे भाग सकता हूँ और वो कंफ्यूज हो जाएगा। लेकिन यहाँ पे एक बंदा आ गया जिससे मैं टैकल करता हूँ, भाई मैं जीत भी जाता हूँ। तो इस तरीके से तुम लोग भाई इस कैरेक्टर से ना बहुत ही खतरनाक गेम प्ले कर सकते हो। तो सैंटिनो कैरेक्टर भाई बहुत ही यूज़ होने वाला है और अगर तुम लोग भाई कमेंट करोगे तो मैं सैंटिनो और भाई वुकोंग पे भी एक वीडियो लाऊंगा जिसमें कंपेयर करेंगे कि दोनों में से बेस्ट कैरेक्टर कौन है और दोनों से भाई बेस्ट गेम प्ले का भी ट्राई करेंगे। तो ये था आज की वीडियो में, अगर वीडियो पसंद आई तो भाई लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब कर लो क्योंकि बहुत ही जल्द धमाकेदार वीडियोस आने वाली हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।